तो मेरे सबी बंदूओं, मेरे भाईओं और मेरे बहनों तो सबसे पहले आप सभी को हैपी इंडिपेंडेंस डे और उसके बाद आप सभी को हैपी रक्षा बंदन है तो चला है और बिना डाइवेस्ट के वडियो को शुरूर करते हैं वो बिल्कुल परफाउमन्स वाइच चले, बिल्कुल स्मूड चले और कोई भी बग वगेरा ना आए तो हार्ड रिसेट क्यों करना चाहिए उसका बैसिकली यही रीजन है कि आपके फोन के बहुत ही हमारा पुरा रपसप वाला काम होता है हम बहुत ही हाड यूज करते हैं कही पर भी घुश जाते हैं कोई भी फाइल डाउनलोड कर लेते हैं और हमारे फोन में हम इचक काड़ा है मतलब हम कुछ ना कुछ उल्टा सुल्टा करती ही रहते हैं क्या होता है कही बार कोई-कुई फाइल में जो है वाइरस वागेरा या फिर मालवेरस वाइरस वागेरा चोटे मोड़े वाइरस आते ही रहते हैं तो उन्हें क्लीन करने के लिए हम हमारे फोन को reset या फिर hard reset करना बहुत ही जादा important बन जाता है वरना आपका phone hack वागेरा भी होने के जादा chances होते हैं और आपका phone का performance है वो भी कहना कहीं कम होई जाता है तो जरूर आपको अपने phone में एक बार तो भी reset या फिर महने में दो या फिर तीन महने में एक बार तो भी अपने phone को hard reset करना कैसे होता है तो guys यहाँ पर हम reset नहीं करेंगे additional setting में जाके बहुत से लोग यहाँ से reset कर लेते हैं लेकिन यहाँ पर मैं यहाँ से करके नहीं दिखाऊंगा यार क्योंकि हमारे 100 सब्सक्राइबर जल्दी पूरे होने वाले तो प्लीज यार 100 सब्सक्राइबर मुझे बहुत तक पहुशा देना आप लोगों का बहुत बहुत ज्याद ज्याद मैं ठैंक्यू मन्द रहूंगा तो यार हर्ट-्रिसेट करने से पहले जो है आपको एक चीज को धयान में रखना है कि अपका हर्ट-्रिसेट करने के बाद जो आपका Uns Alors फोटो अगेरा नि Literal में हैं व भी खत्रे में रह सकता है तो आप जो डाटा को जो है एक बार जो है अपने के लैप टौप या फिर आधर स्पॉन में जो है ट्रांस्फर कर जिए और उसके बार जो है आप अपने CONTACT APP आप का जो है वैक अ निकाल लेजये बैक अने के लिए आपको सिदह एडिश्टनल सेटिंग में ने है रिस्टोर पर आने के बार आपको कर लेना है यहाँ यहां से जो है आपको अपने सब्ड़ी चीजों का यहां निकाल लेना है जैसेकि सब्सक्राइब कर लिए जैसे कि मुझे कॉल इस्ट्री इन दोनों की कोई चीज जरूरत नहीं तो आप अbnे मुतावे जो है आपको क्या इंपोर्टन्स लगता है उसके बाद जो है आपको स्टार्ट बैकप पे क्लिक कर लेना है जैसे कि यहाँ पर जो है बैकप एंड टू एक्स्टरनल स्टोरिज आप इंटरनल में कर सकते हैं लेकिन मैं जो है अपने कामल है आपको आपको करना कि आपको कर लेना है और इसके बाद परना के ने मैं न पता रहा हूंग तो करना कुछ beim में बता रहा हूँ करना है आपको तो दोनों ही दोनों ही बटन्स को जो ऐसा दबा लेना है दोनों ही बटन्स को पहले नहीं दबाना है तीनों ही बटन्स को जो है आपको साइम टाइम सेम पोजिशन पे जो है दबाना है तो जैसी कि यहाँ पर जो है आपको ऐसा जो है आप ब minist डिआंग il रेतニंड के वह स्वेंट कुर ने ़र है नि को जब वायट कर लेना है होजा करने के बाद आपका फोन इडार और मेरे संप्मेर्ट को कि आप यहां पर आपको तीन लेंग्वेजि तो चाएणा वाली है तो यह हम इंग्लिव को च्यूस करेंगे लेना अगर ओक करने के लिए आपको दो here आपको करने के लिए यहाँ पर ध्यान में रखना है आपको कोई लटी फिर चीज नहीं करने है वरना कुछ сकता है वहांस से एक पर बता दू आप अगर अपने फोन को वाइप डाटा करते हो मतलब हाट रिसेट करते हो तो कोई भी आपकी ग्यारेंटी वारेंटी पर कोई भी खतरा नहीं आएगा आपको बहुत से ऑप्शेंस मिल जाएंगे अस्ट इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज डिवाइज ऑनल क्लिक करने के बार आपको यहां पर पासवर्ड मागेंगा तो पासवर्ड दे देना है आपका जो पासवर्ड होता है जैसी कि मेरा पासवर्ड वो है लॉक्स्रीन वाला पासवर्ड देना पड़ेगा तो यहां पर मैंने दे दिया यहां पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएं आपके phone को सिर्फ फिरेश करता है कोई आपके apps वगेरा या फिर data वगेरा जो है clean नहीं करता है लेकिन second वाला जो है guys वो option बहुत ही तगड़ा option है बहुत ही मसता option आपके phone को पुरी तरीक से जो है backup के और data वो रहता है या फिर ने और उसके बाद hard reset करने के बाद हमारे phone को जो है कैसा look मिलता है तो यहाँ पे जो है मैंने okay को बटन दबा दिया देन यहाँ पे आपको एक format data की attention आएंगा एक कि formatting the data pretension will erase all user information तो उसके बाद आपको okay कर लेना है okay करने के बाद जो है आपका phone जो है wiping please wait पे जाएंगा देन उसके बाद जो है आपको ऐसा interface में लेंगा आपको wait करना यह पूरी loading हो रहा है और उसके बाद जो है आपका पुरा ही phone जो है wipe up हो चुका है तो थोड़ा सा time लग रहा है तो wait करना पड़ेगा then उसके बाद जो है आपको एक ऐसी wipe up की successful attention आएंगी वहाँ पे लिका है formatting the data pre intention access उसके बाद जो है आपको okay कर लेना है okay करने के बाद जो है आपका phone अपने आपी जो है boot में चला जाएगा और उसके बाद जो है आपका phone का यहाँ पे logo आपको देखने को मिल जाएगा तो यह जो है हमारे realme का logo है उसके बाद जो है यहाँ पे आपको guys थोड़ा सा time लगेगा कितना भी time लग सकता है ज्यादा से ज्यादा 10 minute या फिर 15 minute तो यहाँ पे आपको कोई भी action वगेरा नहीं लेना है दूसरा मतलब यहाँ चेड़कानी नहीं करनी है तो अलग वाली buttons को दबा कि बाद जो है आपको थोड़ा सा इंतजार करना है आपका जो realme का logo आ जाएगा और guys यहाँ पे थोड़ा सा time लगता है तो मैं जो है यहाँ पे अपने phone को जो है ऐसा रख देता हूँ और उसके बाद जो थोड़ा सा time हम रुख जाते है So friends finally जो है हमारा phone पुरी तरीक से boot हो चुका है अपने नए वाले phone में तो यहाँ पे आपको सबसे परज़े select language का एक option हाजाएंगा तो पुरा setup लगाना है आपको जैसे आपने नए phone लिया था वैसा है आपको setup लगाना है तो continue पे click कर लेना है यहाँ पे फुली setup जो है अप 2-3 दिन के लिए आपका phone बहुत ही जादा fast work करेंगा सबसे पहले आपको setting में आना है और setting में आने के बाद जो आपको जो आपना जो backup किया हूँ डाटा है वो जो आपको अपने phone में डबल से एक बार restore कर लेना है तो उसके बाद जो है मैंने आपको process बताई है आपको जान आप फीच से आपके phone में मतलब आ चुके है तो आपको same method यूज करनी है आपने realme c1 के लिए तो यह वाली method जो है आप others realme phones के लिए भी जो है मतलब लगा सकते हो एकी method से जो है सभी phones को हम hardset कर सकते हो तो बहुत ही simple method जो है मैंने आपको बताई है अगर आपने अब तक like न आपके लिए तकotherapy आपके लिए को लिए है सकती है शैतifs अर आपके दो है कोके लिए है तक बत्य है जो हो है